जब किसी वायर में electric current flow होता है तो उसके तीन मेन इफेक्ट होते हैं। या तो वायर गर्म हो जाएगा यानी कि हीटिंग इफेक्ट, या वो अपने चारों तरफ एक मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा यानी कि Magnetic Effect, और तीसरा होता है केमिकल इफेक्ट, जब किसी solution में electric current हम पास करवाते हैं। खैर छोड़िए, वो हमारे सिलेबस में नहीं है। जब किसी वायर में electric current flow होता है तो उससे जो हीट प्रोड्यूस होती है वो कितनी होती है, तो that is H is equals to I square R T. Here I is electric current, R is resistance and T is the time during which electric current flows through that conductor. अब हम बात करते हैं Magnetic Effect के बारे में। ये हमारे पास में एक इलेक्ट्रिक सर्किट है और इसमें ये बैटरी है, ये एक रेजिस्टेंस है जो कंट्रोल करेगा इसके अंदर electric current कितना फ्लो होना चाहिए। ये हमारे पास में ऑन ऑफ के लिए की है। जब ये की ओपन होती है तो इस सर्किट में करंट फ्लो नहीं होता क्योंकि सर्किट ओपन सर्किट हो जाता है, और जब इस की क्लोज होती है तब इसमें करंट फ्लो होता है क्योंकि उस टाइम पे ये हमारा सर्किट जो है ये क्लोज सर्किट हो जाता है। अब देखिए इस क्लोज सर्किट में करंट फ्लो हो रहा है और ये हमने इस टाइप से अरेंजमेंट किया हुआ है। ये कार्डबोर्ड के ऊपर हमने आयरन फिलिंग्स पुट कर रखी हैं। ये जो आयरन फिलिंग्स है, जैसे इसमें से करंट पास होता है, ये क्या, जैसे इसमें से करंट पास हुआ ये आयरन फिलिंग्स ऐसे अरेंज जैसे कि यहाँ पे magnetic field lines हों। इसका मतलब ये हुआ कि जब किसी वायर में करंट फ्लो होता है तो वो अपने चारों तरफ एक मैग्नेटिक फील्ड बनाता है, बिल्कुल इसी तरीके से। और इस मैग्नेटिक फील्ड को समझने के लिए हम काम में लेते हैं right hand thumb rule, यानी कि हम अपने राइट हैंड के थंब को electric current के डायरेक्शन में रखते हैं और हमारी जो फिंगर्स हैं इनको हम कर्ल करते हैं। हमारा ये थंब electric current के डायरेक्शन में रहेगा और ये जो फिंगर्स हैं ये इस टाइप से मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन को शो करेंगी। जैसे कि किसी वायर में ऊपर की साइड में करंट जा रहा है, अपवर्ड करंट जा रहा है, तो मेरा थंब ऊपर की साइड में रहेगा और ये जो मेरी फिंगर्स हैं ये इस टाइप से मैग्नेटिक फील्ड को शो करेंगी। अगर मैं अपने थंब के आगे की साइड में, इस साइड में बात करूं, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होगी, इधर क्या होगी, पीछे क्या होगी, इसके आगे की साइड में क्या होगी, तो मेरी फिंगर्स इस टाइप से कर्ल हैं और इस सर्किल पे मैं कहीं पर भी टेंजेंट ड्रॉ करूंगा, वो टेंजेंट उस पॉइंट के ऊपर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन शो करेगी। जैसे कि यहाँ पे टेंजेंट ड्रॉ करता हूँ तो ये जो डायरेक्शन है इसकी मेरी तरफ हो गई, और अगर इधर टेंजेंट ड्रॉ करूंगा तो उसकी डायरेक्शन पीछे की साइड में हो जाएगी, इधर ड्रॉ करूंगा तो आपकी तरफ हो जाएगी इसकी डायरेक्शन। तो ये जो टेंजेंट्स होती हैं ये उस मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन शो करती हैं इस टाइप से।
उस पॉइंट के ऊपर।
Magnetic Effect को पढ़ने से पहले हम magnets के बारे में जानते हैं। आप लोगों ने काफी magnets के साथ में बचपन में खेला भी होगा और आपने नोटिस भी किया होगा कि जो मैग्नेट है वो एक दूसरे को अट्रैक्ट भी करते हैं और रिपेल भी करते हैं। एक्चुअली मैग्नेट में दो पोल होते हैं, नॉर्थ पोल और साउथ पोल। कभी भी मैग्नेट सिंगल पोल की नहीं हो सकती है, हमेशा दो पोल में ही मिलेगी। अगर आप उसको बीच में से कट कर देते हो, तोड़ देते हो, तब भी मैग्नेट के दो ही पोल होंगे। जहां से वो टूटेगी वहां से नॉर्थ साउथ फिर से जनरेट हो जाते हैं। यानी कि मैग्नेट सिंगल पोल में कभी नहीं होती, हमेशा एक डबल पोल ही मिलेगा आपको।
मैग्नेट के अंदर सिमिलर पोल यानी कि साउथ साउथ पोल या नॉर्थ नॉर्थ पोल एक दूसरे को रिपल करते हैं और डिसिमिलर पोल एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। मैग्नेट के अंदर नॉर्थ पोल से magnetic field lines बाहर की तरफ आती हैं और साउथ पोल से वही magnetic field lines magnet के अंदर जाती हैं। इसका मतलब ये नहीं होता है कि जो magnetic field lines हैं वो एक पॉइंट से स्टार्ट होकर दूसरे पॉइंट पर जा रही है, बिल्कुल नहीं होता है। ऐसा करोगे तो आपका आंसर गलत हो जाएगा। एक्चुअली वो एक सर्कुलर लूप बनाती हैं। अगर हम मैग्नेट के बाहर की बात करें तो magnetic field lines की डायरेक्शन नॉर्थ टू साउथ होती है और मैग्नेट के अंदर की साइड में साउथ टू नॉर्थ होती है।